Study IQ IS, अब तयारी हुई, अफोर्ड़बल और भारत क्या चाहता है बांगला दिश में, और इसका जो पुरा पुरा पॉलिटिकल सिस्टम है, वो आपको समझ में आ जाएगा, चली आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखेगा, आज से हमारा SIP Plus batch start हो रहा है, मतलब अगर आप UPSC 2024 का Prelims का exam दे रहे हैं 26 मई को, तो ये जो batch है, ये आप जोईन करते हैं, तो आपका जो पुरा सब कुछ, तो हमारा Foundation batch join कर सकते हैं, या फिर RBI grade भी अगर आपको लेना हो, जो भी कुछ आपको चाहिए, just use this code, और इसके लावा अगर आप MCQs attempt करना चाहते हैं, तो मेरे इंस्टा पेश पर जा सकते हैं, वहाँ पर stories में जितने भी MCQs हैं, उसको आप attempt कर पाएंगे, चल क्योंधी प्रकार से बांगलादेश का की आखिर कार किसकी सरकार बनेगी, प्रायमिनिस्टर कौन बनेगा, और आपको पता है, इस समय जो सरकार है वहाँ पर बांगलादेश में, वो आवामी Leak Party की है, जिनकी जो लीडर है, शेख हसीना, वो इस समय प्रायमिनिस्टर की प करता है देखे सबसे पहली चीज आपको यहाँ पर पता होने चीज जैसे भारत में अगर आप देखोगे तो हमारे यहाँ पर बाई कैमरल लजिसलेशन है मतलब की लोगसभा और राजसभा लोगसभा लोवर हाउस कहते हैं राजसभा अपर हाउस कहते हैं बांगला देश में अगर आप देखोगे तो वहाँ पर unique camera है, मतलब की एक single house है, that is जतिया संगसद इसको कहा जाता है, ठीक है, अब भारत में भी आप देखिए, तो जो election है, जिससे सरकार बनती है, वो आपका लोग सभा के चुनाव से बनती है, लोग सभा में जो 543 members होते हैं, उनका जो चुना होता है, elections होता है, उसके आधार पर, जिसको ज़्यादा seats मिलती है, बहुमत होता है, वहीं यहाँ पर जो है आपका एक तरह से लोग सभा में अपना majority लाता है, और सरकार बनाता है, जैसे इसमें presently अगर आप देखोगे, BJP, LED, NDA, उनकी सरकार चल रही है, बांगला देश म जो मैं आपसे 350 seats की बात कराऊ ना, इस 350 seats में चुनाव होता है सिर्फ 300 seats पर, और सेम वैसा ही जैसे भारत में होता है, जैसे भारत में first past the post system है, मानलो एक constituency है, वहाँ पर तीन candidates है, एक candidates को यहाँ पर 40% vote मिला, दूसरे को यहाँ पर 30% vote मिला, और तीसरे को भी 30% vote मिला, तो जिसको जादा vote मिलता है, जो first past the post system कहा जाता है, तो उसे साब से वो candidate जीट जाता है, सेम उसी प्रकार से बांगलादेश में भी हर एक constituency के उपर election होता है, लेकिन जैसा मैंने आपको बटाया, कि जो election होता है यहाँ पर, वो सिर्फ 300 seats पर होता है, तो बाकी के 50 seats का क्या मतलब कि बाकी की जो 50 seats होती है, वो reserve होती है for women, और वो जो ruling party होती है, coalition party होती है, वो यहाँ पर एक तरह से appoint करती है, तो अव्यस सी बात है यहाँ पर जो भी यहाँ पर चुनाओ जीता, बाकी का 50 seats भी उसी का हो जाएगा, क्योंकि वही party एक तरह से appoint करेगी, यह चीज आई मैं इस वी hope आपको समझ में आ गया ऊगा, जैसे भारत में जो head of the government होते हैं, वो prime minister होते हैं, वैसी बांगलादेश में भी हैं, वहाँ पर भी head of the government prime minister होता है, और भारत में भी president होते हैं, head of the state, उसी प्रकार से बांगलादेश में भी आपको head of the state president मिलेंगे, लिकिन जो real power ह होती है, I am sure आपको पता होगा, वो प्राइम मिनिश्टर के पास होती है, तो कल जो ये election होगा, कल सुबह आठ बजे से लेकर शाम चार बजे की बीच में election होगा, total जो candidates इस बार contest कर रहे हैं, उनकी संख्या है 1896 के आसपास, मतलब कि हर seats पर on an average 6.3 candidates चुनाओं लड़ने हैं, और इसके लावा यहाँ पर महिलाओं का participation मैं आपको बताओं, जो candidates हैं, total 5%, तो देखो वहाँ पर भी काफी problem है, वहाँ पर भी अगर आप महिलाओं का participation देखो कि चुनाओं में काफी कम है, और इसी की वजे से कहीं न कहीं, जो 50 seats reserved किया गया है, वो especially मैलाओं के लिए किया गया है, ताकि overall यहाँ पर जो जतिया संगसद है, वहाँ पर मैलाओं का representation दिखे, अब बात करते हैं यहाँ पर political parties की, क्योंकि अभी अगर आप present में देखोगे, जो 350 seats हैं, उसमें से 306 seats, मतलब पूरा ही बहुमत है, आपके एक तरह से कह सकतो, वो है अवामी लिग के पास, जो शेख हसीना की party है, और बाकी के यहाँ पर जो opposition, main opposition अगर आप देखोगे, actually main opposition तो बांगलादेश नैशनलिस्ट party है, BNP जिसको कहा जाता है, लेकिन वो उन्होंने boycott कर रहा है election, वो मैं आपको सब कुछ समझाऊंगा, यहाँ पर आप देख सकते हो, political parties की अगर हम बात करें, तो multi party system है, जैसे भारत में भी आप देखोगे, multi party system है, लेकिन भारत में भी आपको पटाई होगा, दो major parties कौन सी है, एक है आपका Congress, दूसरा है BJP, इसी की इर्दगिर्द सरकार बनी है, जब भी बनी है, आपने देखा होगा, तो यहाँ पर क्या हुआ है, कि 1990 से बांगलादेश में वहाँ पर duopoly हो गई है, वहाँ पर भी दो major parties है, एक जैसा मैंने आपको पता है, शेख हसीना की party आवामी लीग, और जो दूसरी party है, वो है आपका BNP, बांगलादेश nationalist party, जिनकी leader है, खालिदा जिया, यह picture मैं आप देख सकते हो, खालिदा जिया, इसका सब कुछ हिस्ट्री मैं आपको अभी बताता हूँ, लेकिन यहाँ पर मैं आपको बता दू, 1991 से लेकर अभी तक अगर आप देखोगे, तो आवामी लीग, जो शेख हसीना की party है, उन्होंने वो चार बार power में रही है, और जो BNP है, खालिदा जिया की party, वो दो बार power में रही है, और मैं आपको बता दू, आवामी लीग की अगर हम डीटेल से चर्चा करें, तो आवामी लीग, 1949 में found किया गया था, आपको पता होगा, यह जो map आप देख रहे हो, यह मैं just जब आपका partition हुआ था, देश आजाद हुआ था, उस समय का आपको बता रहा हूँ, यहाँ पर आपको पता होगा कि हैदराबाद, जुनागर, कश्मीर, यह लोग अभी तक भारत से के साथ नहीं आये थे, वो बाद में चीजें बदली थी, खेर, यहाँ पर आप देख सकतो, यह रहा आपका West Pakistan, और यह आपका कहा जाता है East Pakistan, तो यहाँ पर क्या था कि पहले यह दोनों पाकिस्तान हुआ करते थे, तो actually 1949 में बांगलादेशी जो है वो alternative के तौर पर आई, actually East Pakistan में आपको पता होगा, यहाँ पर एक पार्टी है Muslim League कहा जाता है, ठीक है, तो Muslim League को counter करने के लिए एक alternative के तौर पर बांगलादेश में यहाँ पर एक पार्टी बनाएं गए जिसका नाम है आवामी लीग, और क्या हुआ आपको पता होगा कि 1971 आते आते हैं, आपर partition हो गया फिर से, और जो West Pakistan है वो पाकिस्तान बन गया, और जो East Pakistan है वो आपका बांगलादेश बन गया यहाँ पर actually क्या हुआ जब बांगलादेश फॉर्म हुआ 1971 के बाद, तो उसके बाद क्या होता है कि यहाँ पर जो शेख मुझीवर रहमान है उनका assassination कर दिया जा, assassination भी ऐसा था कि पूरे family को खतम कर दिया गया था, वो तो क्या हुआ इनकी जो दो बेटी हैं, शेख हसीना और शेख हसीना की जो बहन है, वो फॉरण में थी, वो विदेश में थी, इसकी वज़े से वो दोनों यहाँ पर बज़ गई, और शेख मुझीवर रहमान मतलब कि शेख हसीना की जो पूरी family है, उनका assassination कर दिया गया, उनका खून कर दिया गया, बहुत ही खतरनाक तरीके से यह पूरा well planned किया गया था, और 2009 से लेकर शेख हसीना अभी आपका प्रामिनिस्टर के पत पर बनी हुई है, तो 2009 से अभी तक लगबग 15 साल से शेख हसीना प्रामिनिस्टर के पत पर है, यहाँ पर अगर हम बात करें, BNP की बांगलादेश नैशनलिस्ट पार्टी जिनकी भी assassination कर दिया जाता है 1981 में, और इसी की बज़े से इनकी जो wife है खालिदा जिया वो पार्टी को lead कर रही थी तिल 2018, तो खालिदा जिया 2018 तक lead कर रही थी, तो उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद इनको house arrest कर लिया गया, तो jail में उनको रखा गया और 2020 से यह house arrest में है, तो खा आरिक रहमान ये भी बांगलादेश में नहीं है समय, ये भी समय exile में है, लंडन में, ठीक है, तो इस तरह से बांगलादेश Nationalist Party work कर रही है, और पिछले कई वर्षों से अगर आप देखो के तो इन्होंने यहाँ पर elections को boycott कर रहा है, इनका कहना है कि यहाँ पर elections को boycott किया अपने हक में और इसलिए main problem है, खैर उसके बारे मैं आपको अलग से चर्चा करूँगा इसके बाद, लेकिन एक और चीज मैं आपको बता दो, जो third largest party है बंगलादेश में, वो है आपका जतिया party, मैं आपको दिखाया था ना भी ये जो चार्ट आपने देखा था, तो यह हाँ पर आप देखो कि जतिया party के पास 27 seats है, तो यह party elections लड़ रही है, तो इस से में अगर हम बात करें, कल जो election होने वाला है, तो उसमें खालिदा जिया की party जो है वो आपका बंगलादेश नाशनलिश पार्टी ये elections नहीं लड़ रही है, और जो शेक हसीना की party अवामी ल वो almost election जीतने ही वाली है, क्योंकि जो main party है BNP वो तो election लड़ी नहीं रही है, तो यहाँ पर क्या है, जो सबसे बड़ा मुद्दा इस समय election का है, वो है fairness का, कि क्या जो election process है, क्या वो fair है की नहीं, क्योंकि अगर मैं आपको बताओ, तो elections हमेशा से बांगला देश में कई ब जाती थे 1979 में, तो वो सारे elections में controversies रही है, फिर उसके बाद क्या हुआ है मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पर caretaker government का system आया, बांगला देश के अंदर, ताकि वो एक independent caretaker system होगी, जैसे भी पाकिस्तान में चल रहा है ना, पाकिस्तान में आपने देखा होगा, यहाँ पर कि 1991 में जो election हुआ, वो आपका fair माना जाता है, उसके बाद फिर से 1996 में, 2001 में, 2008 में, सभी caretaker government के अंदर में हुआ था, फिर क्या होता है, देखिए, actually क्या हुआ था, 2006 और 2007 के बीच में, यहाँ पर army ने क्या खिया था, बंगला देश में, hundreds of politicians को, चाहें वो शेक हसीना है, खालिदा जिया है, सभी को prison में डाल दिया था, और charges of corruption, abuse of power, और इसी को देखते वे, जब शेक हसीना पावर में आई 2009 में, तो उन्होंने finally इसको देखते वे, 2011 में, जो caretaker government का system है, उसको हटा दिया पूरी तरह से, और कहा कि, जो caretaker system elections conduct कराती थी वो नहीं होगा, और जो गलत तरीके से जीतने की कोशिश की जाती है, और opposition को एक तरह से हटाया जाता है, तो BNP जो है इसी लिए boycott कर रही है लगतार election since 2014, और यहीं actually सबसे बड़ा मुद्दा है, फिर दूसरा बुंदा बाकी के भी हैं, जैसे economy वगरा को लेकर, although अगर आप देखोगे, तो बांगलादेश बनने के बाद बांगलादेश एक तरह से recent times में, especially शेक हसीना के term में, काफी तेजी से growth किया है, लेकिन उसके बावजूद भी recent times में, अगर आप देखोगे, तो यहाँ पर जो cost of living है, जो inflation है, वो एक बहुत बड़ा मुद्दार है, तो लोग इसको लेकर oppose भी कर रहे हैं, सडकों पर भी आये थे, और यहाँ पर आपको याद होगा, पिछले साल December में, IMF ने पहला review किया था, उनको जो bailout package देना था, 4.7 billion dollar का, उसमें से immediately 468 million dollar release भी किये गए थे, तो यह सारी मुद्दे भी हैं, खेर, question अब यह है कि यहाँ पर जो India है, जो भारत ह वो क्या चाहता है, देखो, despite आप कितना भी कहिए, शेख हसीना की जो rule है, वो autocratic tendencies है, या फिर जैसा भी आप कहिए, लेकिन भारत clear cut चाहता है, कि यहाँ पर शेख हसीना ही दूसरी बार वापस से मतलब Prime Minister बने, और इसका कारण क्या है मैं आपको बताता हूँ, शेख हसीना के साथ और भारत का जो relations है, वो 1970 से ही है, क्योंकि आपने देखा होगा, बांगलादेश liberation movement में, जब उनके जो father थे, मुझी पूर रह्मान, उनको पूरी तरह से भारत ने back किया था, और कहीं न कहीं जो चार बार power में ये लोग रहे हैं, उसकी वज़े से भारत और भांगल किना की जो वापसी है, उसको भारत चाहता है, वहीं अगर आप दूसरा बात करेंगे, खालिदा जिया की, जो बांगलादेश nationalist party हैं, उनको तो भारत बिलकुल भी नहीं चाहता, क्योंकि उनके समय में अगर आप देखोगे, तो बांगलादेश became a safe heaven for terrorists and militant outfits, मतलब anti-India जो design करके जितनी चीजे चलाई जाने की कोशिश की जाती थी, in fact उन्होंने अप पावर में जब आई थी, खालिदा जिया, तो उन्होंने अपना जो पावर है वो Islamist radicals के साथ share किया था, and उसको support किया जा रहा था पाकिस्तान ISI के दोरा, और कहीं न कहीं इसलिए हमेशा से North East क अंदर, बांगलादेश की उजे से बहुत जादा trouble रहता था, और पाकिस्तान भी यही चाहता था, लेकिन यहाँ पर मैं आपको एक और interesting की बताता हूँ, 2001 में क्या हुआ था, एक बहुत बड़ी घटना होई थी, बांगलादेशी paramilitary troops ने यहाँ पर 16 BSF के guards को मार दिया थ बॉर्डर clash हुआ था, तो खालिदा जियाद जब भी यहाँ पर प्राइमिस्टर बनी है, भारत के साथ relations बहुत खराब होई हैं, लेकिन दूसरी तरफ जैसा मैंने आपको बटाया, शेक हसीना, इन्होंने चीजें काफी improve की हैं, और especially, actually क्या हुआ था, 2004 में अगर आपको याद हो, शेक हसीना के उपर भी assassination का attempt हुआ था, और उसके बाद से शेक हसीना से हसीना ने ठान लिया था, कि वो radical जो इस्लामिस्ट हैं, उनके साथ power share नहीं करेंगी, और उनके खिलाब वो action लेंगी, और इसका कहीं न कहीं security, जो एक benefit है वो भारत को मिला है, जो problems पहले रह कौन सा राजजी का जो border है, वो सबसे बड़ा है भांगलादेश के साथ, कौन से state का border, longest border है, इसका right answer आप सबको पता है, मेरे Instagram पर तुम मिलेगा ही, वहाँ पर अगर आप नहीं हो, कोई बात नहीं, Telegram से ले सकते हैं, इसका सही उतर में, कई सारी MCQs हैं, वो यहाँ पर stories म में डालता रहता हूँ, बाकि अगर आपको PDF, YouTube, Telegram पर आईए, अलग लग social media पर आप जूड़ पाऊगे और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप UPSC की त्यारी कर रहे हैं, इस्पेशली आज से हमारा SIP स्टार्ट हो रहा है, पूरा batch की त्यारी करनी है, पूरा UPSC की त foundation batch by using the code ANKITLIFE, and I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा, मिलता हूँ, आप से नेक्स time, till then, thank you very much, see you soon.